खुदी को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा खुद बंदे से पूछे, बता तेरी रजा क्या है। जब आईएएस का इंटरव्यू दिया जा रहा था उस समय मेरे भी समझ में नहीं आता था, बड़ा भयभीत रहा करता था। जब आरएएस का इंटरव्यू देता था तब भी कुछ भी समझ में नहीं आता था, बड़ा भयभीत रहता था। लेकिन अब आज जब आईएएस आरएएस विद्यार्थियों का जब स्वयं के द्वारा इंटरव्यू लेता हूं, साक्षात्कार लेता हूं, तब ये श्लोक, ये शेर अच्छी तरह से समझ में आ रहा है। कुछ विद्यार्थी ऐसे होते हैं जो पूरी तरह से दक्ष, कुशल और योग्य, तो खुद ऐसा लगता है कि 100 में से 100 अंक भी दिए जा सकते हैं। नमस्कार साथियों, मैं हूं बीएल मीना और अब आरएस का इंटरव्यू जो आप देने जा रहे हो, निश्चित रूप से लगभग 40 वीडियो आपको मैं देने वाला हूं। पहला वीडियो आज आप देख रहे हैं और पहला वीडियो का शीर्षक क्या है? पहला वीडियो का शीर्षक है इंटरव्यू क्या है और ये क्यों होता है, मतलब क्या जरूरत है इंटरव्यू की, क्यों नहीं मेंस एग्जाम के मार्क्स को देख करके, रैंक बना करके और रिजल्ट निकाल देना चाहिए। देखिए, आइए, क्यों जरूरत पड़ती है इंटरव्यू की। इंटरव्यू का मतलब यह होता है कि आपको एक झलक के रूप में बोर्ड देखना चाहता है। बोर्ड आप में वो चीज देखना चाहता है जो आप में छुपी हुई है। बोर्ड आपकी उन छुपी हुई योग्यताओं को बाहर निकालना चाहता है जो किसी को पता नहीं होती है। देखिए कैसे मेंस एग्जाम हम लोगों ने इस प्रकार से दी है। अब इंटरव्यू की आवश्यकता कैसे पड़ी है? इंटरव्यू की आवश्यकता इसलिए पड़ती है कि ये जो सिलेक्शन होगा अब इंटरव्यू में, अर्थात साक्षात्कार में अंक कैसे दिए जाएंगे, तो आप देखिए साक्षात्कार का मतलब हो गया कि आपको वो चीजें जो मेंस एग्जाम में आप जब लिख रहे थे तो कुछ ऐसी योग्यताएं आप में छुपी हुई है जो अब बोर्ड आपको आमने और सामने देखेगा, जांचेगा, वार्तालाप करेगा। तो क्या होगा, एक वैज्ञानिक पद्धति के माध्यम से उन समस्त जानकारियों को बोर्ड जानना चाहता है जो लिखित परीक्षा के माध्यम से नहीं जानी जा सकती। वापस साक्षात्कार में चयनकर्ता एक वैज्ञानिक पद्धति के माध्यम से उन समस्त जानकारियों को जानना चाहता है जो मेंस परीक्षा के माध्यम से नहीं जांची जा सकती। तो देखिए कैसे आगे बढ़ते हैं, क्या होगा।
ये आपका इंटरव्यू है, इसको बेहद गंभीर तरीके से समझेंगे आप सब लोग। ये इंटरव्यू बोर्ड अर्थात ये पैनल क्यों बैठा है, क्या आवश्यकता पड़ गई, टॉपिक क्या है, क्या जानना चाहता है ये बोर्ड, क्यों बैठा है ये अजमेर में rpsc में। और ये विद्यार्थी मेंस एग्जाम लिख चुका है। मेंस एग्जाम में जो चीजें नहीं जांची जाई, मेंस एग्जाम में जो छुपी हुई योग्यताओं को नहीं जांचा परखा गया, वो आमने और सामने फेस टू फेस ये बोर्ड आपको जांच रहा है। 40 वीडियो में वो सब कुछ मिलेगा जो आप जानना चाहते हैं। और ये ऐसा प्रशिक्षण कोर्स तैयार किया है कि यदि जिसके माध्यम से आप चले इसके अनुसार निश्चित रूप से आप 80 अंक छू पाएंगे। आराम से ये देखिए क्या कर रहा है ये बोर्ड। ये panel face to face meeting कर रहा है। फेस टू फेस मीटिंग कैसे कर रहा है? इस अभ्यर्थी में इंटर कर रहा है। इंटरव्यू का मतलब है अभ्यर्थी में इंटर करना। इसमें इंटर कर रहा है, देखिए आप, ये बोर्ड इस अभ्यर्थी में क्या कर रहा है, उम्मीदवार में क्या कर रहा है, इंटर कर रहा है। क्या जांचने के लिए? इस उम्मीदवार के व्यूज जांचने के लिए, विचारों को जानना चाहता है ये बोर्ड, फेस टू फेस वार्तालाप कर रहा है और फिर उन विचारों का मूल्यांकन करेगा। किसके मूल विचारों का मूल्यांकन? अनेक उम्मीदवारों के विचारों का मूल्यांकन करेगा। कैसे वो प्रवेश करते हैं, कैसे वो अभिवादन करते हैं, कैसे वो कुर्सी पर बैठते हैं, किस तरह के हाव भाव रहते हैं, कितना कॉन्फिडेंस रहता है, आई कांटेक्ट कैसे होता है, कितने भयभीत होते या नहीं होते हैं, उनका दृष्टिकोण नजरिया अपने सब्जेक्ट के प्रति कैसा होता है, आज के संवेदनशील विषयों के प्रति कैसा होता है, आने वाले भविष्य में ये उम्मीदवार निश्चित रूप से जब आरएस बनेगा तो एक दिन ये कलेक्टर भी बनेगा, निश्चित रूप से ये आरपीएस बनेगा तो एक दिन एसपी भी बनेगा। अब एक ऐसे उम्मीदवार को जिला सौंपा जाता है जो सरकार को संकट में नहीं डाले। जबकि आपने देखा है अनेकों बार कुछ अधिकारी ऐसे होते हैं जो सरकार को संकट में डाल देते हैं, तो उनके विचार कैसे होते हैं, उनका नजरिया कैसा होता है। तो देखिए वापस आप बहुत मन से देखो, बहुत ढंग से समझो। मान लीजिए ये उम्मीदवार से यदि चेयरमैन जब बात कर रहा है तो आप देखिए एक, दो और तीन जो एक्सपर्ट है, मेंबर हैं, क्या देखते हैं इसमें? इन्होंने आंख बंद तो नहीं कर रखी? क्या देख रहे हैं उम्मीदवार में? उम्मीदवार के हाव भाव कैसे हैं, बोलने का नजरिया कैसा है, आई कांटेक्ट कैसा है, चेहरे की चमक कैसी है, आंखों का तेज कैसा है, और बोलने का तरीका। सबसे बेहतरीन बात जो ध्यान से सुने, कौन सी बात बता रहा हूं। बोलते तो सभी हैं, लेकिन बोलते कैसे हैं? समझाते तो सभी हैं, लेकिन समझाते कैसे हैं? तो माय डियर फ्रेंड, आईएएस और आरएएस में, आईएएस में 275 का जो इंटरव्यू होता है, बहुत सारे विद्यार्थियों के 45 अंक भी आए हुए हैं और बहुत सारे उम्मीदवारों के 216 भी है, 222 भी है। अब देखिए आप इस इंटरव्यू का जो गैप है अंकों का, यही तो मेरिट दिलाता है। और अब ये आपके हाथ में है। मेंस एग्जाम में यदि किसी पेपर में कमी रह गई तो निश्चित रूप से उस कमी की पूर्ति अपन यहां कर सकते हैं। कैसे? प्रैक्टिस करके, तैयारी करके। और देख लीजिए अच्छी तरह से क्या चाह रहा है बोर्ड, क्यों हो रहा है interview. Face to face meeting हो रही है। मेंस एग्जाम में जो नहीं जांचा गया है, जो नहीं परखा गया है, वो जो छुपी हुई योग्यता है, वो छुपी हुई योग्यता को ये उम्मीदवार बोर्ड के सामने बोल रहा है। लेकिन कैसे बोल रहा है, माइंड ऑफ प्रेजेंस कैसी है, आई कांटेक्ट कैसा है, शरीर के हाव भाव कैसे हैं, चाल ढाल, शरीर का गठन कैसा है, कपड़े कैसे हैं, ये हर चीज को ये बोर्ड देखना चाहता है। तो देखिए और आगे के पॉइंट क्या क्या कहते हैं आपके लिए।
ये मेंस एग्जाम हुई थी। इस मेंस एग्जाम में जो नहीं जांचा गया वो कहां जांचा जा रहा है? मेंस एग्जाम में नहीं जांचा गया वो कहां जांचा जा रहा है? देखो ये जांचा जा रहा है। ये मेंस एग्जाम है और ये अपना इंटरव्यू है। एक सामान्य और सहज प्रक्रिया है, किसी प्रकार का कोई भयभीत होने की आवश्यकता नहीं है। यदि हमारे पास नॉलेज है किसकी, हमारे डिग्री कोर्स के सब्जेक्टों की, हमारे पास नॉलेज है सामान्य ज्ञान की, हमारे पास नॉलेज है जॉब संबंधी जहां नौकरी कर रहे हैं उसकी, हमारे पास नॉलेज है संवेदनशील मुद्दों की, और हमारे पास नॉलेज है उन मुद्दों की जो बोर्ड आपसे जांचना चाहता है, पूछना चाहता है, तो बेधड़क बिना झिझक के मुस्कुराहट के साथ जब आप बोल रहे हैं, यहां आप लिख रहे हैं और वहां आप बोल रहे हैं। इंटरव्यू एक सहज और सामान्य प्रक्रिया है। एक उम्मीदवार से ये इंटरव्यू मंडल आपसे वो चीज प्राप्त करना चाहता है, ज्यादा से ज्यादा अंक कैसे दे। तो आप इस समय क्या करना चाहोगे? वो बोलेंगे जो ये बोर्ड चाहता है, आप वो नहीं बोलें जो ये बोर्ड नहीं चाहता है। यदि आपने बोर्ड को खुश कर दिया, इंटरव्यू पैनल को यदि आपने खुश कर दिया, तो कहते हैं ना, खुदी को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा खुद बंदे से पूछे। मतलब ये बोर्ड इतना प्रभावित होना चाहिए आपसे और ये साबित कर दें आप कि मैं आईएएस आरएस का एक कुशल अधिकारी बनने की क्षमता रखता हूं, मुझे ज्यादा से ज्यादा अंक चाहिए। निश्चित रूप से बोर्ड 80 नंबर देता है। और ये बोर्ड यदि खुश नहीं हुआ तो आपने आज से 4 दिन पहले अखबार में पढ़ा होगा, हरियाणा में न्यायिक जुडिशरी का जो एग्जाम हुआ वहां 200 अंक का इंटरव्यू हुआ था और एक विद्यार्थी जिसने रिटर्न टॉप किया उसके 531 अंक आए थे।
एक विद्यार्थी जिसने 425 अंक मेंस में प्राप्त किए थे, तो 425 अंक वाले को तो 170 अंक मिले, और जो रिटन एग्जाम मेंस एग्जाम में जो टॉपर था उसे मात्र 9 अंक मिले। हरियाणा में भूचाल आया हुआ है विद्यार्थियों का। हमें भी कभी लगता था कि बोर्ड प्रभावित होता है, पक्षपात करता है, लेकिन मैंने आपसे अभी कहा कि मैं इन दिनों में प्रतिदिन 20-25 विद्यार्थियों का इंटरव्यू लेता हूं और सुबह 9 बजे से शाम की 9 बज जाते हैं। कभी-कभार बहुत थकान महसूस होती है, उबासी हमको खुद को आती है, लेकिन कभी-कभार कुछ विद्यार्थी ऐसे आते हैं जो हम बोर्ड को, इस बोर्ड को प्रभावित करना जानते हैं, रोमांचित करना जानते हैं। और कुछ विद्यार्थी ऐसे आते हैं, वास्तव में ही आपको भरोसा करना पड़ेगा, मन करता है कि 100 में से 10 देने का, नहीं वो प्रवेश करने का तरीका जानते हैं, नहीं वो अभिवादन good morning, good afternoon, good evening करना जानते हैं, नहीं वो thank you बोलना जानते हैं, नहीं वो कुर्सी पर बैठना जानते हैं, आंखों को मिचमिचाते हैं, टिप टिपाते हैं, मुंह पर जीभ फेरते रहते हैं, मतलब हाव भाव से हक्के बक्के से रहते हैं। सवाल क्या पूछा जा रहा है इस पर ध्यान नहीं दिया जाता, वो क्या बोलते हैं कुछ पता ही नहीं चलता। तो my dear friend, ये बोर्ड जो है ना वो किसी से प्रभावित नहीं होता है। ये बोर्ड उम्मीदवार की योग्यता से, उसकी कुशलता से, उसकी काबिलियत से प्रभावित होता है। और अनेकों विद्यार्थी तो ऐसे आए हैं इस बार इंटरव्यू देने वाले, मन करता है 100 में से 100 देने का। उनके सभी तरीके बेस्ट होते हैं। तो क्या आपसे बात कर रहा हूं मैं, इस बोर्ड के सामने सम्मुख छुपी हुई योग्यता को आपको बताना है। अब यदि हमारी योग्यता छुपी हुई है और आपको बताना है, तो आपको बताने का तरीका सीखना है अच्छे गाइड से, ज्यादा से ज्यादा mock interview देने से। देखते हैं अगला पॉइंट क्या आता है अपना। देखिए इस बोर्ड का मकसद क्या होता है, पेन में कुछ साक्षात्कार मंडल का मकसद क्या है, मकसद को समझिए। साक्षात्कार बोर्ड का मकसद है सही प्रतिभा का चयन करना।
सुबह से शाम तक दो दो बोर्ड, तीन तीन बोर्ड rpsc में होते हैं। rpsc के मेंबर, चेयरमैन, चेयरपर्सन, एक्सपर्ट जो होते हैं उनको कोई पता नहीं है कौन आने वाला है। निष्पक्ष जांच होती है। क्या करते हैं rpsc के मेंबर वहां पर? मकसद है उनका सही प्रतिभा का चयन करना। अब इस सही प्रतिभा का चयन कैसे हो रहा है? वैज्ञानिक दृष्टिकोण से। तो आप देखिए, उम्मीदवार को अपनी प्रतिभा और श्रेष्ठता को प्रदर्शित करने का खूब अवसर दिया जा रहा है। ये तरीका है जो आप कर रहे हो। ये एक उम्मीदवार है, ये आपका बोर्ड है। अब आपको मौका दिया गया है 100 में से 80 लाने का, 75 लाने का, 65, 55, 45, 35, 25। तय आपको करना है कि आप किस पर अपना हाथ रखते हैं। मैं दावे के साथ कह रहा हूं ये बात, यदि आप भयभीत हुए तो हम मारे जाते हैं। ias mains एग्जाम का जब मेरा रिजल्ट आया था तो एक ही डर सता रहा था कि ऐसा बोर्ड नहीं आ जाए जहां इंग्लिश बोली जाती है। मतलब डेढ़ डेढ़ दो महीने तक हम पढ़ाई तो खूब करते थे, लेकिन एक डर सताता था कि यदि कोई सवाल अंग्रेजी में पूछ लिया गया तो क्या करेंगे। हम हॉस्टल में रहते थे, राजस्थान यूनिवर्सिटी के hostel, Raman hostel, DBN hostel में पढ़ाई खूब करते थे, इंटेलिजेंट थे, गोल्ड मेडल थे, मेरिट होल्डर थे, लेकिन इंग्लिश कमजोर थी। एक ऐसा डर, एक ऐसा भय ऊपर बैठ जाता था माथे पर कि कोई भी ऐसा बोर्ड साउथ का रेस्ट का कोई चेयरमैन आ गया और कहीं अंग्रेजी में सवाल शुरू कर दिए तो क्या होगा। और ऐसा कभी नहीं हुआ कि अंग्रेजी में सवाल किए गए, और यदि किए भी गए तो ये कहा जा सकता है बहुत विनम्रता के साथ, शालीनता के साथ, मधुरता के साथ कि सर मैं हिंदी में जवाब दूंगा। कोई भी बोर्ड मेंबर बिल्कुल नाराज नहीं होता है। क्या मकसद है उनका? सही प्रतिभा का चयन। हिंदी बोलना और अंग्रेजी बोलना, इनसे कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, लेकिन बोलना कैसे है? हिंदी में यदि बोलते हैं तो बहुत अच्छे उच्चारण के साथ, बहुत प्रभावशाली शब्दों के साथ। तो क्या चाहता है बोर्ड? सर्वश्रेष्ठ प्रतिभा को खोज रहा है। तो आप देखिए, ये मौका जो आपको मिला है ये आपको भुनाना है, और यदि इसको आप भुनाने से चूक गए तो ये उसी वक्त रिजल्ट आता है। प्री एग्जाम का रिजल्ट उसी दिन नहीं आता, मेंस एग्जाम का रिजल्ट उसी दिन नहीं आता, वहां कॉपियां जांचने में समय लगता, महीना, दो महीना, छह महीना। यहां उसी वक्त, उसी पल, उसी क्षण इस पेन से चेयरमैन आपको अंक देता है। तो आपको उसी क्षण, उसी पल, उसी स्थान पर चेयरमैन को प्रभावित करना है अपने ज्ञान से, अपनी योग्यता से, अपनी काबिलियत से। और 90% जो यूनिवर्सल ट्रूथ है वो ये है, उस विद्यार्थी को, उस उम्मीदवार को ज्यादा अंक मिलते हैं जो तनाव रहित रहता है, भय मुक्त रहता है, कॉन्फिडेंस में रहता है, आत्मविश्वास में रहता है। जैसे ही घंटी बजती है और जैसे ही बुलावा आता है, शानदार आवाज, दबंग आवाज, मे आई कम इन सर, अभिवादन का अवसर मिलता है। चारों को अभिवादन किस तरह से किया जाता है हर वीडियो में मैं आपको समझाऊंगा ये बात। किस तरह से कुर्सी पर बैठा जाता है, कुर्सी पर बैठने का मकसद क्या होता है, ये बहुत अच्छे तरीके से समझाऊंगा मैं आपको। यही देखा जाता है आप में कि आप की काबिलियत क्या है। ये तीन पॉइंट ऐसे हैं। पहली आवाज, मे आई कम इन सर, नमस्कार सर, ये तरीके हैं अलग-अलग। Thank you sir. अब पहला सवाल जैसे ही पूछा जाता है, आपके चेहरे की रौनक, खुश मिजाज, हंसमुख चेहरा, तेज, इस बोर्ड को प्रभावित करना चाहिए। और हर मेंबर ऐसा लग, महसूस करे कि यार मेरी तरफ देख रहा है। हर मेंबर ऐसा महसूस करे जैसे लियोनार्डो दा विंची की जो अपनी एक तस्वीर है मोनालिसा, वो यही तो संदेह पैदा करती है कि मेरी तरफ देख रही है, मेरी तरफ देख रही है। सबसे बड़ी समस्या इस विद्यार्थी अर्थात इस उम्मीदवार की समस्या ये होती है, 100% में से अब तक जो इंटरव्यू लिए गए हैं उनमें 80% विद्यार्थी आई कांटेक्ट को सही नहीं कर पाते हैं। जब ये उम्मीदवार यहां इस मेंबर को जवाब देता है, यदि इस मेंबर ने इस उम्मीदवार से सवाल किया है तो वो डायरेक्ट इनसे ही आई कांटेक्ट रखता है। अब my dear friend, आप देख लो, समझ लो प्रैक्टिकल, ये फिर तीनों क्या करते हैं, ये फिर तीनों देख तो इसकी तरफ रहे हैं, लेकिन बड़े उदासीन भाव से रहते हैं कि यार हमारी तरफ देख नहीं रहा। लेकिन जब वो हरकत कर रहा होता है, गूंटा चला रहा होता है, पैर हिला रहा होता है, मत कंधे मचकाता होता है, तो ये तीनों क्या करते हैं, उसकी कमियों को लिखते रहते हैं। यही mock interview देने का फायदा है सबसे बड़ा। तो प्रिय विद्यार्थियों, सही प्रतिभा का चयन करने का एक मकसद यही इंटरव्यू है, जो मेंस एग्जाम में जांचा नहीं जाता है। ये आ गया जो अपन बात कर रहे थे, खुदी को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा खुद बंदे से पूछे बता तेरी रजा क्या है। ये इंटरव्यू में साबित होता है। बोर्ड इतना प्रभावित हो जाता है, विद्यार्थी को या अभिव्यक्ति को या उम्मीदवार को भेजना ही नहीं चाहता। काउंटर पर काउंटर सवाल, इतने संवेदनशील मुद्दों के सवाल दागे जाते हैं, लेकिन सामने से ऐसा लगता है कि बिल्कुल बंदूक की गोली की तरह आवाज आती है। कैसी आवाज? दबंग, कॉन्फिडेंस के साथ। निश्चित रूप से यह मन करता है कि इस विद्यार्थी ने, सामने वाले विद्यार्थी ने जिसका इंटरव्यू लिया जा रहा है, उसने हाथ पकड़ लिया है बोर्ड मेंबर का, एक्सपर्ट का, चेयरमैन का, कि देख भैया, मैं आईएएस आरएस बनने के लिए सबसे योग्य उम्मीदवार हूं, किसी भी प्रकार की कोई अंक काटने की गुंजाइश नहीं है, आप 100 में से मुझे 80 अंक दें। प्रिय विद्यार्थियों, ये बात आप अपने ऊपर लीजिए, 80 के 80 अंक देने का मन करता है, 80 अंक दिए जाते हैं और आपको पता है कि 80 अंक मिलते हैं। अब आप एक बात को ध्यान से समझना, होता अपन ने सुना ना कि एक शेर होता वही है जो मंजूर खुदा होता है। अपन वार्तालाप करते समय बात करते हैं, होता वही है जो मंजूरे खुदा होता है, लेकिन आप ध्यान से देखिए बोर्ड पर कुछ और लिखा हुआ है, होता वही है जो मंजूरे खुद को होता है, होता वही है जो मंजूरे खुद को होता है। तो देखिए आप, मंजूरे खुद को क्या होता है?
अभी तब आप समझ गए होंगे बहुत सारी बातें। नंबर एक, जब मैं इंटरव्यू देता था RAS का, सामने वाले की बातों पर भरोसा नहीं करता था, डर लगता था। हर कोई कहता था कॉन्फिडेंस में जाना, जो सवाल नहीं आ रहा है वहां सॉरी मांग लेना, लेकिन भैया डर भी लगता है और डर लगता है कि सॉरी लगातार मांगेंगे तो क्या होगा। ऐसा ही आईएएस के इंटरव्यू में होता था, भयभीत रहते थे। लेकिन आज जब इंटरव्यू लिए जा रहे हैं स्वयं के द्वारा, आईएएस तो नहीं बने लेकिन RAS में टॉप जब किया था तो इसी इंटरव्यू के दम पर किया था। तो my dear, होता वही है जो मंजूरे खुदा होता है, इसको उल्टा कर दीजिए, होता वही है जो मंजूरे खुद को होता है। ये जो तस्वीर आप देख रहे हो इंडिया के टॉपर्स की, सबको जानते हो आप। टीना डाबी को तो आप जानते ही हो, जैसलमेर कलेक्टर है। अब आप ये बताइए, इन्होंने साबित किया है इस भारत में और भारत के विद्यार्थियों के लिए ये आदर्श बने हैं कि अपनी मेहनत से क्या शब्द पर होता वही है जो मंजूरे खुद को होता है। आप इस तस्वीर को देखिए, ये कनिष्क कटारिया, आप सब जानते हैं कनिष्क कटारिया इंडिया का टॉप। अब आप ये बताओ my dear friend, हम नौकरी के लिए लालायित रहते हैं। हाँ, निश्चित रूप से विद्यार्थी को जब नौकरी नहीं मिलती है तो दो पैसे की तकलीफ होती है, हमने ये सामना किया है। लेकिन करोड़ों रुपए का पैकेज छोड़ करके जब ये आए, परिवार में माता और पिता, भाई बहन, इनके मामा राजेश को बहुत तकलीफ हुई कि यार नौकरी छोड़ के आ गया। कितनी की? लाखों की नहीं, करोड़ से भी ऊपर की, डेढ़ करोड़ से ऊपर का पैकेज कितना होता है। लेकिन क्या था ये? होता वही है जो मंजूर खुदा नहीं खुद को होता है। तो इनको खुद को कॉन्फिडेंस था my dear friends, और ये फिर इंडिया में आईएएस में टॉप आए। ऐसे ही आप श्रुति को देख लो, मुक्ताराव परिवार चलाती है, बच्चे भी हैं, कुशल गृहिणी भी हैं, प्राइवेट जॉब किए हैं, लेकिन मन में एक आग किसकी? प्रशासन की, RAS बनने की। अब आप इन सबको देख लीजिए, इन्होंने क्या साबित किया है? होता वही है जो मंजूर खुदा होता है, ना होता वही है जो मंजूर खुद को होता है। तो आप तमाम विद्यार्थियों से ये कहा जा रहा है जो इंटरव्यू देंगे, दे रहे हैं, आप जितना चाहते हो उतना ही आपको अंक मिलते हैं इंटरव्यू में। आप जितना चाहते हो इतने ही मार्क्स मिलते हैं आपको इंटरव्यू में। यदि आप 80 नंबर सोच करके तैयारी करोगे 80 ही मिलेंगे। और यदि आपकी सोच बड़ी नहीं है तो आपके 50 से नीचे मिलेंगे। यदि आपकी सोच बड़ी है तो तिनका भी तलवार बन जाता है। यदि आपकी सोच बड़ी है तो आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, आत्मविश्वास आएगा। ज्यादा से ज्यादा mock interview दें और पिछले 25 साल के अनुभव से, तजुर्बे से, बहुत टॉपर्स के सहयोग से जिस किताब का पहले मैंने आपको बताया था वो किताब कंप्लीट हो चुकी है, बन चुकी है, छपने के लिए जा चुकी है, ट्रेडमार्क मिलने वाला है। यदि इस किताब के अनुसार आप चलेंगे 100% 80 नंबर आपको मिलेंगे। इसी में से मैं आपको 40 वीडियो दूंगा, एक एक वीडियो को ध्यान से सुनेंगे। आज का जो वीडियो आप देख रहे हैं क्या है, इंटरव्यू क्यों होता है। तो इंटरव्यू इसलिए होता है कि आपकी जो छुपी हुई योग्यता है, जिसे मेंस एग्जाम में नहीं जांचा गया है, परखा गया है, अब हूबहू फेस टू फेस मीटिंग के साथ, वार्तालाप के साथ परखा जाएगा। कुछ विद्यार्थी 100 में से 25, 35, 45 अंक भी प्राप्त करेंगे और कुछ विद्यार्थी 100 में से 75 से 85 अंक भी प्राप्त करेंगे। आप तय करें कि आप खुदा के ऊपर निर्भर रहते हैं या खुद के ऊपर निर्भर रहते हैं। बने रहें लगातार वीडियो में, आपको निश्चित रूप से 80 अंक ही मिलेंगे। Thank you very much.